हेलो दोस्तों, मैं आशीष कुमार अपने YouTube channel Bihar GK tricks में आपका स्वागत करता हूं। आज हम लोग इस पुस्तक के भूगोल के पाँचवें चैप्टर अक्षांश व देशांतर के विभिन्न प्रश्नों को देखेंगे। यदि आप लोगों ने अब तक हमारा चैनल bihar gk tricks subscribe नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को जरूर दबाएं। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आज का पहला प्रश्न है, भूमध्य रेखा से उत्तर या दक्षिण किसी दिए गए स्थान की कोणीय दूरी क्या कहलाती है? तो इसका उत्तर है सी, अक्षांश। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा बृहत वृत्त अर्थात ग्रेट सर्किल का उदाहरण है? तो इसका उत्तर है सी, भूमध्य रेखा। अगला प्रश्न है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर निम्न में से क्या है? तो इसका उत्तर है सी, अर्थात साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश। अगला प्रश्न है, ध्रुवों की तरफ जाने पर अक्षांश रेखाओं के व्यास की प्रकृति कैसी होती है? तो इसका उत्तर है यह घटता है। अब आइए मिलान करना है, तो मिलान करते हैं। भूमध्य रेखा क्या होगी? तो इसका उत्तर है सी, जीरो डिग्री। वहीं बी में अर्थात एक का तीन और कर्क रेखा क्या है? तो साढ़े तेईस डिग्री उत्तर अर्थात बी का चार। आइए मकर रेखा क्या है? तो इसका उत्तर है साढ़े तेईस डिग्री दक्षिण, सी का पाँच। वहीं आर्कटिक वृत्त का क्या है? तो इसका उत्तर है साढ़े छियासठ डिग्री उत्तर और अंटार्कटिका सॉरी अंटार्कटिक वृत्त क्या है? तो साढ़े छियासठ डिग्री दक्षिण, अर्थात इसका सही उत्तर बी होगा। अब आइए चलते हैं अगले प्रश्न पर। तो अगला प्रश्न है, धरातल पर एक डिग्री अक्षांश की दूरी निम्न में से किसके बराबर होती है? तो इसका उत्तर है बी, 111 किलोमीटर की। अगला प्रश्न है, भूमध्य रेखा के अतिरिक्त कौन सी अक्षांश रेखा पृथ्वी को दो बराबर भागों में विभाजित करती है? तो इसका उत्तर है डी, कोई भी अक्षांश नहीं। अगला प्रश्न है, मकर रेखा अथवा साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश वृत्त निम्नलिखित में से कहाँ से होकर गुजरती है? तो इसका उत्तर है बी अर्थात मालागासी। अगला प्रश्न है, वह काल्पनिक रेखा जो पृथ्वी को दो भागों में बांटती है क्या कहलाती है? तो इसका उत्तर है ए, भूमध्य रेखा। इस प्रश्न को हम लोगों ने अभी ऊपर भी पढ़ा था। अब आइए चलते हैं अगले प्रश्न पर।
अगला प्रश्न है, अक्षांश भूपृष्ठ पर भूमध्य रेखा के उत्तर या दक्षिण एक बिंदु की कोणीय दूरी है जो, तो इसका उत्तर है बी, भूमध्य रेखा से मापी जाती है। अगला प्रश्न है, दोनों ध्रुवों को जोड़ने वाली वह काल्पनिक रेखा जो भूमध्य रेखा को समकोण पर प्रतिच्छेद करती है क्या कहलाती है? तो इसका उत्तर है बी, अर्थात देशांतर। अगला प्रश्न है, दो देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी निम्न में से किस नाम से जानी जाती है? तो इसका उत्तर है बी, गोरे। अगला प्रश्न है, एक देशांतर से दूसरे देशांतर के बीच कितना समय अंतराल होता है? तो इसका उत्तर है ए, अर्थात चार मिनट। वहीं अगला प्रश्न है, वह अक्षांश रेखा जिस पर सदैव दिन व रात की अवधि समान रहती है, तो इसका उत्तर है ए, भूमध्य रेखा। अगला प्रश्न है, पृथ्वी पर सबसे उच्चतम तापक्रम रिकॉर्ड किए जाते हैं, तो इसका उत्तर है ए, अर्थात भूमध्य रेखा पर। अब आइए चलते हैं अगले प्रश्न पर। तो अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? तो इसका उत्तर है ए, अर्थात देशांतर रेखाओं की कुल संख्या 180 है, ये गलत है। तो आइए जानते हैं कौन कौन सा सही है। तो सही है बी, अर्थात किसी भी स्थान की ग्रीनविच रेखा से कोणीय दूरी को उस स्थान का देशांतर कहा जाता है। वहीं सी में देशांतर रेखाओं की के बीच की दूरी विषुवत रेखा पर अधिकतम एवं ध्रुव पर शून्य होती है। वहीं डी है विषुवत रेखा पर देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी 111.3 किलोमीटर होती है। अब आइए चलते हैं अगले प्रश्न पर। तो अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? तो इसका उत्तर है बी, अर्थात किसी भी स्थान की प्रधान याम्योत्तर से कोणीय दूरी को उस स्थान का अक्षांश कहा जाता है, तो ये गलत है, बाकी सभी सही है। तो आइए सही कौन कौन है उसे जान लेते हैं। तो सही है ए, अर्थात विषुवत रेखा से ध्रुवों की ओर जाने पर अक्षांश रेखाओं के बीच की दूरी में आंशिक रूप से वृद्धि होती है। वहीं सी है विषुवत रेखा एक बृहत वृत्त है और डी सभी देशांतर रेखाएं बृहत वृत्त है। अब आइए चलते हैं अगले प्रश्न पर। तो अगला प्रश्न है, दो अक्षांश रेखाओं के बीच की दूरी लगभग होती है तो कितनी? तो इसका उत्तर है सी 111 किलोमीटर। अब आइए चलते हैं अगले प्रश्न पर। तो अगला प्रश्न है, एक डिग्री देशांतर की सर्वाधिक दूरी कहाँ पर होगी? तो इसका उत्तर है सी विषुवत रेखा पर। अगला प्रश्न है, कुल अक्षांशों की संख्या कितनी है? तो इसका उत्तर है सी एक सौ उनासी। अब आइए चलते हैं अगले प्रश्न पर। तो अगला प्रश्न है, देशांतरों की संख्या कितनी है? तो इसका उत्तर है डी अर्थात 360। अगला प्रश्न है, विषुवत रेखा के समांतर काल्पनिक रेखाएं क्या कहलाती है? तो इसका उत्तर है ए अक्षांश रेखाएं। अगला प्रश्न है, पृथ्वी के उत्तरी ध्रुव एवं दक्षिणी ध्रुव को मिलाने वाली रेखा क्या कहलाती है? तो इसका उत्तर है बी देशांतर रेखा। अगला प्रश्न है, प्रधान मध्याह्न रेखा किस स्थान से होकर गुजरती है? तो इसका उत्तर है ए ग्रीनविच। अब आइए चलते हैं अगले प्रश्न पर। तो अगला प्रश्न है, ग्रीनविच रेखा से तात्पर्य है? तो इसका उत्तर है बी अर्थात जीरो डिग्री देशांतर। अगला प्रश्न है, मकर रेखा निम्न में से किस देश से होकर नहीं जाती? तो इसका उत्तर है डी अर्थात फिलीपींस से। तो किस किस से जाती है तो इसे देख लेते हैं। तो दक्षिण अफ्रीका से गुजरती है, अर्जेंटीना से गुजरती है और चिली से गुजरती है। अगला प्रश्न है, पृथ्वी एक घंटे में कितना देशांतर घूम लेती है? तो इसका उत्तर है बी अर्थात पंद्रह डिग्री। अगला प्रश्न है, दक्षिणी ध्रुव का अक्षांश है क्या? तो इसका उत्तर है सी अर्थात नब्बे डिग्री। अब आइए चलते हैं अगले प्रश्न पर। तो अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किन देशों के समूह से भूमध्य रेखा गुजरती है? तो इसका उत्तर है बी अर्थात कोलंबिया, केनिया तथा इंडोनेशिया। अब आइए चलते हैं अगले प्रश्न पर। तो अगला प्रश्न है, इसमें आपको मिलान करना है कि किसका मिलान गलत है। तो इसका उत्तर है एक अर्थात कर्क रेखा साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश नहीं होती। तो जो जो सही है उसे पढ़ लेते हैं। तो सही है मकर रेखा साढ़े छियासठ डिग्री उत्तरी अक्षांश है। अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा जीरो डिग्री रेखांश कहलाती है। और चौथा है दक्षिणी ध्रुव वृत्त साढ़े छियासठ डिग्री दक्षिणी अक्षांश होगी। अब आइए चलते हैं अगले प्रश्न पर। तो अगला प्रश्न है, देशांतरीय दूरी एक घंटे के समय अंतराल के बराबर होती है। तो इसका उत्तर है एक अर्थात पंद्रह डिग्री। अगला प्रश्न है, कर्क रेखा कहाँ से नहीं गुजरती? तो इसका उत्तर है बी अर्थात नेपाल। कहाँ कहाँ से गुजरती है? तो म्यांमार से गुजरती है, बांग्लादेश से गुजरती है और चीन से गुजरती है। अगला प्रश्न है, उत्तरी गोलार्ध में भूधरातल अधिकतम है? तो इसका उत्तर है ए अर्थात 30 डिग्री नॉर्थ से 40 डिग्री नॉर्थ। अगला प्रश्न है, मानचित्र पर स्थित अक्षांश एवं देशांतर रेखाओं के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो इसका उत्तर है बी अर्थात दोनों एक दूसरे को लंबवत काटती है। अगला प्रश्न है, यहाँ पर दिन तथा रात एक समान होते हैं कहाँ पर? तो इसका उत्तर है सी भूमध्य रेखा पर। अब आइए चलते हैं अगले प्रश्न पर। तो अगला प्रश्न है, निम्नलिखित नगरों में से कौन सा एक भूमध्य रेखा के सर्वाधिक निकट है? तो इसका उत्तर है डी सिंगापुर। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित देशों पर विचार कीजिए, उपयुक्त में से किन किन से होकर मकर रेखा गुजरती है? तो इसका उत्तर है डी अर्थात ऑस्ट्रेलिया से, नामीबिया से, ब्राजील से और चिली से। अगला प्रश्न है, भूमध्य रेखा निम्नलिखित में से किस देश से होकर नहीं गुजरती? तो इसका उत्तर है बी अर्थात मैक्सिको से। अगला प्रश्न है, मानचित्र व ग्लोब पर पाई जाने वाली प्रतिच्छेद रेखाओं को क्या कहते हैं? तो इसका उत्तर है सी अर्थात भौगोलिक रेखा जाल। अगला प्रश्न है, उनचास डिग्री नॉर्थ अक्षांश किस किस के बीच सीमांकन करता है? तो इसका उत्तर है डी अर्थात अमेरिका और कनाडा। अब आज का आखिरी प्रश्न है, दक्षिण अमेरिका के निम्न में से किस देश से होकर मकर रेखा नहीं गुजरती? तो इसका उत्तर है बी अर्थात बोलीविया। तो किस किस से होकर गुजरती है? तो चिली से, पराग्वे से और ब्राजील से। आशा करता हूं आप लोगों को हमारा यह वीडियो पसंद आया हो। यदि आप लोगों को हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। फिर मिलते हैं नए चैप्टर अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा व समय के साथ। आज के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।